नमस्कार दोस्तों, रजनी मिश्रा चैनल पर स्वागत है आप सभी का। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे। फ्रेंड, आज मैं बताऊंगी वीडियो में कि आप अपने घर में कुछ ऐसे पौधे हैं, उनको आप ज़रूर लगाएं, जिससे आपके घर में सुख समृद्धि और सौभाग्य प्राप्त होगा। तो इसलिए ये पौधे आप अपने घर में ज़रूर लगाएं। तो फ्रेंड, ये है मोरपंखी। मोरपंखी को आप अपने घर में ज़रूर लगाएं। ये बहुत ही हरियाली देने वाला पौधा है और इसको इंडोर प्लांट है और इसको धूप में बिल्कुल भी ना रखें, छाया में रखें और इसमें पानी बहुत कम दें। और ये बहुत ही शुभ पौधा माना जाता है मोरपंखी का, इसलिए आप अपने घर में ज़रूर लगाएं। इनसे, इन पौधों से सुख समृद्धि होती है घर में। और ये है जेड प्लांट। जेड प्लांट तो धन के लिए बहुत अच्छा होता है, सुख समृद्धि के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ऐसे प्लांट लगाने से घर में सुख शांति होती है और धन की कभी भी कमी नहीं होती है। इसलिए इन प्लांट को आप फ्रेंड ज़रूर ऐड करें और ये प्लांट बहुत ज़्यादा शुभ माने जाते हैं। और ये इंडोर आउटडोर दोनों ही प्लांट है। और पानी का खासकर आप ध्यान रखना, पानी बहुत कम ज़रूरत है। जब मिट्टी ड्राई हो तभी इनको पानी दीजिएगा और इनकी, इनको आप ज़रूर लगाएं। ये बहुत ज़्यादा शुभ माने जाते हैं आप अपने घर में। और अगला प्लांट है ये जो अपराजिता। अपराजिता को फ्रेंड आप लगाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है और इसके जो फ्लावर होते हैं वो शंकर भगवान को चढ़ाए जाते हैं। और इनको फ्रेंड देखिए अभी पीली पत्तियां हो गई हैं क्योंकि अभी सर्दी का टाइम है और इनके ऊपर जो ये बीज बनते हैं, फलियां लगती हैं, उनको आप इस तरह से तोड़ दीजिएगा। अगर आप तोड़ेंगे नहीं तो इनके अंदर बीज बन जाते हैं और वो बीज, और ये अपनी सारी एनर्जी इन बीज में लगाने में, बनाने में सॉरी लगा देंगे फ्रेंड, तो ये हमारा प्लांट ख़राब होने का डर रहेगा। इसलिए जितनी भी इसके अंदर बीज बन रहे हों, अगर आपको ज़रूरत है तो आप एक से दो फलियां बना लीजिए, जिससे आपके ढेर सारे प्लांट हो जाएंगे। और आप इस तरह से अपराजिता के प्लांट का खासकर ध्यान रखेंगे सर्दी में। फ्रेंड पानी बहुत कम दीजिएगा और मिट्टी की एक से दो इंच की गुड़ाई कर दीजिएगा। और फर्टिलाइज़र तो फ्रेंड बिल्कुल मत दीजिएगा, ये बहुत ही शुभ माना जाता है पौधा और बहुत ही अच्छा होता है घर में लगाना। और फ्लावर बहुत सुंदर लगते हैं, कई रंग में ये आता है और शंकर भगवान और विष्णु भगवान को इनके फूल बहुत ही ज़्यादा प्रिय होते हैं और ये बहुत शुभ पौधा है, इसको आप अपने घर पर ज़रूर लगाएं।
ये है फ्रेंड, देखिए एरिका पाम और इसको तो लगाना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। इसको तो आप अपने घर के अंदर लगा सकते हैं, बाहर लगा सकते हैं, छत पर लगा सकते हैं, कहीं भी लगा सकते हैं और अपने एंट्रेंस पर लगाइए और बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। अपने ड्राइंग रूम में लगाइए तो और भी ज़्यादा शुभ माना जाता है और ये भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन देता है और ये पौधा देखने में भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। इसकी पत्तियाँ देखिए कितनी ग्रीन और बहुत ही सुंदर होती हैं और इनको पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है और ये प्लांट बहुत ही शुभ माना जाता है। इसलिए फ्रेंड अपने घर में ज़रूर ऐड करें। ऐसे पौधे आप ज़रूर लगाएँ जिनसे आपको घर में सुख समृद्धि और सौभाग्य भी प्राप्त होता है। और ये देखिए मनी प्लांट है। मनी प्लांट तो फ्रेंड सबका फेवरेट होता है और सबके घरों में अक्सर पाया जाता है और इसको लगाने से घर में धन की कमी नहीं होती है। और फ्रेंड एक बात का आपको खास ध्यान रखना पड़ेगा, अगर आप इसको दक्षिण पूर्वी दिशा में लगाएँगे तो बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है और इसलिए आप खासकर दिशा का ध्यान रखें, जो दक्षिण पूर्वी दिशा में अपने मनी प्लांट को लगाएँ। तो ये खासकर ध्यान है और छाया वाली जगह पर रखें फ्रेंड। और अभी सर्दी का टाइम है तो इनमें खाद और फर्टिलाइज़र कुछ भी मत दीजिएगा और पानी का ध्यान रखना पड़ेगा। तो इस तरह से आप अपने मनी प्लांट को लगाएँगे तो आपके घर में धन की कोई कमी नहीं होगी और सुख शांति भी रहेगी। ये एलोवेरा है और एलोवेरा बहुत ही ज़्यादा घर में शुभ माना जाता है, इसलिए आप अपने घर में ज़रूर ऐड करिएगा। एलोवेरा से बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। और देखिए इसको मैंने एक गत्ते के अंदर लगाया हुआ है, गत्ते का ये प्लांटर बना लिया था और ये गत्ता बहुत ज़्यादा मज़बूत है फ्रेंड, इसलिए मैंने इसको ये पॉट दे दिया है। और जब तक ये चलेगा तब तक इसको चलाऊँगी। और इसको पानी मत दीजिएगा, अगर इसके ऊपर पानी गिरेगा तो ये प्लांटर ख़राब हो जाएगा। और वैसे भी इस इस प्लांट को पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि इनकी पत्तियाँ देखिए आप, इनके अंदर पानी पानी है, तो इनको बिल्कुल ही मिट्टी सूख जाए तभी दीजिएगा। और सर्दी में तो फ्रेंड बिल्कुल भूल जाइएगा, पानी बिल्कुल मत डालिएगा। और कोई भी खरपतवार इसके अंदर हो जाए तो उनको निकाल दीजिए। और इस तरह की मिट्टी देखिए होनी चाहिए। और अभी मैंने तीन से चार दिन पहले इसमें पानी दिया था और अभी भी गीली मिट्टी है, तो इसलिए इस प्लांट का खासकर ध्यान रखना है। और देखिए कितना ग्रीन है, अगर आप पानी डालते रहेंगे तो आपका प्लांट पीला भी हो जाएगा और प्लांट मर जाएगा, तो इसलिए आप खासकर ध्यान रखें। एलोवेरा हमारे त्वचा के लिए भी बहुत अच्छी होती है, आप अपने बालों में भी लगा सकते हैं, चेहरे पर भी लगा सकते हैं और इसका जूस बनाकर भी पी सकते हैं और अपने घर में लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है, इसलिए आप एलोवेरा को ज़रूर लगाएँ। और ये सिंगोनियम है फ्रेंड फ्रेंड ये तो कई कई वैरायटी होती है इसकी सिंगोनियम की और मेरे पास दो वैरायटी हैं, ये पिंक कलर की है और एक ये देखिए ग्रीन है और इस, बहुत ही इसकी पत्तियाँ बैरिकेटेड होती हैं और ये पूरी ग्रीनरी देता रहता है फ्रेंड, इसलिए इस प्लांट को आप ज़रूर लगाएँ और भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन होता है और ये भी एक मनी प्लांट है तो इसको भी आप ज़रूर घर में ऐड करिएगा। बहुत ही सुख सुख शांति वाला पौधा है तो इसको आप ज़रूर लगाएँ और इसकी कटिंग बहुत ही आसानी से लग जाती है और ये धूप छाया में कहीं भी फ्रेंड इसको रख सकते हो तो ये बहुत ही इजीली लग जाता है। कटिंग से ग्रो हो जाता है, पानी में भी ग्रो हो जाता है, मिट्टी में भी ग्रो हो जाता है और कटिंग से इजीली लग जाता है। और देखिए इसकी पत्तियाँ कितनी बड़ी बड़ी और ग्रीन भरपूर मात्रा में ये ग्रीनरी देता है और बहुत ही शुभ होता है घर में लगाना, इसलिए इसको भी आप लगा सकते हैं। और ये सदाबहार सदाबहार भी बहुत शुभ माना जाता है। इसकी पत्तियाँ बहुत ही सुंदर होती हैं और इनके जो फ्लावर वाइट कलर के हैं और ये भोले बाबा पे चढ़ाओ तो बहुत ही शुभ माने जाते हैं, इसलिए ये प्लांट बहुत ही शुभ होता है और ग्रीनरी भी बहुत भरपूर मात्रा में देता है और इसकी पत्तियाँ आप खाएँगे तो बहुत सारी बीमारियाँ भी दूर हो जाती हैं और ये मेडिसिन प्लांट भी है और घर में लगाना भी बहुत शुभ है। इसके फ्लावर भोले शंकर भगवान पे अगर आप चढ़ाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा भगवान खुश हो जाते हैं, इसलिए ये प्लांट ज़रूर ऐड करिए। ये है फ्रेंड तुलसी माता और तुलसी माता भी बहुत ही सबके घरों में होनी चाहिए और इनका पूजा भी किया जाता है और इनके घर में रहने से हमको कोई बाहरी हवा अटैक नहीं कर पाती है और किसी तरह की बीमारियाँ भी नहीं होती हैं। उनके पत्ते अगर आप एक खा लेंगे तो आपकी बहुत सारी बीमारियाँ जड़ से ख़त्म हो जाती हैं। तो तुलसी माता को भी आप ज़रूर लगाएँ। जिसके घर में अगर तुलसी माता नहीं है तो वो अभी ऐड कर लीजिए और बहुत ही शुभ मानी जाती हैं तुलसी माता। फ्रेंड देखिए मेरे पास तो चार से पाँच हैं और यहाँ पर देखिए आप, मैं बहुत ज़्यादा पूजा पाठ भी करती हूँ। और ये जो इनकी जो बीज दिख रहे हैं आपको, इनको आप तोड़ते रहिए जिससे आपकी ये तुलसी मैया घनी भी बनी रहेंगी और इनके रहने से हमारे घर में सुख समृद्धि रहती है और सुख रहता है, शांति भी रहती है और हम पूजा पाठ भी करते हैं तो हमको सुख मिलता है। तो इसलिए आप तुलसी माता को भी ज़रूर ऐड करिए।
ये है लाल पत्तियों वाला पौधा, डैसरीना बोलते हैं इसको, और ये भी बहुत शुभ होता है और इसको आप ज़रूर लगाएँ घर में और ये पूरे साल बना रहता है गार्डन में और बहुत ही सुंदर इसकी पत्तियाँ होती हैं, बैरिकेडेड होती हैं, तो इसको भी आप घर में अपने लगा लीजिए, बहुत ही शुभ पौधा है। और ये कई वैरायटी में आता है, आपको जो अच्छा लगता हो उस तरह का लगा लीजिए और बहुत ही सुंदर ये पौधा है और ये भी गार्डन में बना रहता है, तो इसको भी आप ऐड कर सकते हैं, ये भी शुभ माना जाता है। तो फ्रेंड आज की ये थी वीडियो, आपको कैसी लगी है, अच्छी लगी है तो आप लाइक कमेंट और चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। फ्रेंड लाइक ज़रूर कीजिएगा, आपको अगर अच्छी लगी है वीडियो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और नहीं अच्छी लगी है तभी आप कमेंट में बता दीजिएगा मेरी वीडियो आपको कैसी लगी है। Thank you.